हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CrpC की धारा 380 के बारे में। ध्यान रहे कि ये आईपीसी की धारा 380 नहीं है, ये CrpC की धारा 380 है। CrpC की धारा 380 का अध्ययन करने के पहले यदि आप पिछले वीडियो का अध्ययन करना चाहें तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको CrpC का पिछला वीडियो मिल जाएगा। हम बात करते हैं CrpC की धारा 380 के बारे में। ये कहती है कि कुछ मामलों में अपील करने का विशेष अधिकार। कुछ मामलों में अपील करने का विशेष अधिकार का मतलब क्या कि मान लेते हैं उदाहरण के लिए कोई ऐसा अपराध किया गया है जो एक से अधिक व्यक्तियों के द्वारा किया गया है, दो, चार, छः, आठ, दस लोगों के द्वारा एक ही अपराध किया गया है और उन्हें एक ही अपराध में एक ही अपराध में ऐसे दोष सिद्ध कर दिया गया है, और ऐसे दोष सिद्धि के मामले में यदि किसी एक व्यक्ति को अपीली अधिकार दे दिया गया है तो बाकी सब भी अपीली अधिकार का उपयोग कर सकते हैं, बाकी सब भी अपील कर सकेंगे। यदि एक व्यक्ति को अपील करने का अधिकार दे दिया गया है तो बाकी सभी व्यक्तियों को भी अपील करने का अधिकार है, ऐसा माना जाएगा, या उनमें से कोई भी व्यक्ति अपील कर सकता है, ऐसा माना जा सकता है। यही वाली बात यहाँ पर बताई गई है। क्या लिखा हुआ है इस संबंध में? लिखा हुआ है कि इस अध्याय के इस अध्याय में किसी बात के होते हुए भी जब एक से अधिक व्यक्ति एक ही विचारण में दोष सिद्ध किए जाते हैं और ऐसे व्यक्तियों में से किसी के बारे में अपीली निर्णय या आदेश पारित किया गया है, अपीली निर्णय या आदेश पारित किया गया है यानी कि भैया आपको अपील करने का अधिकार दिया जाता है, ऐसा कोई आदेश पारित किया गया है, तब ऐसे विचारण में दोष सिद्ध किए गए सब व्यक्तियों को या उनमें से किसी भी को अपील करने का अधिकार होगा। यानी एक को यदि अधिकार मिल गया तो बाकी सबको भी अधिकार मिल गया, उनमें से जो एक ही विचारण में थे। तो आज की वीडियो में हमने अध्ययन किया CrpC की धारा 380 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड अगला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको CrpC का अगला वीडियो भी मिलेगा और साथ ही आईपीसी, CrpC और भारतीय संविधान से रिलेटेड संपूर्ण वीडियो भी यहीं से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।